तुझे से नाराज नहीं जिन्दगी हेरान हूं मैं सास हेरान है मन परेशान है हो रही से क्यों रुआसा ये मेरी जान है इस खूपसूरत कमसिन आवाज का आज हर कोई दिवाना है उसकी आवाज में गजब का जादू है उसके गीतों में एक ऐसी खनक है कि जो भी सुने वो पागल हो जाए वो नेपाल की नेहा ककड है वो नेपाली में भी गाती है और हिंदी में भी उसकी आवाज की दिवानगी ने नेपाल में लोगों को अपना मुरीद बना लिया है हाँ तुझसे नाराज नहीं जिन्दगी हैरान हूं मैं हो हेरान हूं मैं तेरे मासूम सवालों से परेसान हूं मैं हो परेसान हूं मैं मुपलिसी में हुनर नहीं पनपते सिमरन ने इस फलसफे को जूठा साबित कर दिया महज 18 साल की उम्र और आवाज ऐसी कि जो भी सुने वो दीवाना हो जाए अपनी मखमली आवाज से सिमरन ने नेहा ककड को भी पीछे छोड़ दिया नेपाल के गरीब परिवार की होनहार लड़की जिसने न कभी गाने का रियाज किया और ना ही किसी से ट्रेनिंग ली गाना उसका शोख है और मकमली आवाज इस्वर का दिया हुआ एक नायाब तोफा छोड़ने छाईना साथा तम रही नाउमा चल छा मेरो दीना राता छमक छमक मेरी पाउजू पाउजू ले बोलाया लाई देव पी रती तेसे ले माहाया नेपाल के बागलून की रहने वाली सिमरन परियर आज नेपाल में किसी नाम की मोहताज नहीं है आज उसकी आवाज ही उसकी पहचान बन गई है बारहुई में पढ़ने वाली सिमरन आज अपनी आवाज से पहचानी जाती है उशे नेपाल में नेहक ककर के रूप में जाना जाता है जुड के भी तूटी रही सके दीर दोर वे किसको सुनाए जाके तूटे दिल का सोर वे माही वे मोहबदा सचियाने मंगदा नसीबात कुछ हो वे सिमरन गरीब परिवार से तालुक रखती हैं पिता बच्चों की परवरिश के लिए ही रोमानिया में नोकरी कर रहे हैं तो एक भाई और माही सिमरन के साथ रहते हैं बच्पन से ही गायकी के शौक ने सिमरन को सिंगर बना दिया लेकिन सिमरन को दरकार है एक मंच की जरूरत है सोनु सूद जैसे किसी रहनुमा की जो सिमरन जैसी कलाकार को एक मौका दे सके वालिवुट को इंतजार है एक नमोदित मल्टी स्टार की जो आज अपनी आवास से छा जाने को बेकरार है सास हे रान है मन परे सान है हो रही से क्यों रुआसा ये मेरी जान है क्यों निरासा है आस हाली हुई क्यों सवालों का उठासा दिल में तूफान है नेपाल की स्वर कोगिला के लिए अस्तित न्यूज की सितारों से दरकार है इस हुनर को मंच दे अस्तित न्यूज के लिए ब्यूरो रिपोर्ट